हेलो फ्रेंट्स, आज हम बनाने वाले हैं सूजी का हल्वा, यह एक स्वीट डिश है और इसे बच्चे खाने में बहुती पसंद करते हैं और इसे बनाना भी बहुती आसान है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं फ्लेम पे हमने कड़ाई रख दिया है और जब कड़ाई अच्छे से गरम हो जाएगा इसमें हमें एक चम्मच गी डाल देना है गी को हमें अच्छे से पिगला लेना है और इसे चारो और फैला देना है जब किया अच्छे से पिगल जाएगा इसमें हम एक कप सूजी डाल देंगे और इसे दो मिनिट के लिए फ्राइ कर लेंगे अब इसमें तीन कप पानी डाल देंगे अगर आप एक कप सूजी लेते हो तो तीन कप उसमें पानी डाल दीजिएगा अब इसे हम हाई फ्लेम पे बॉयल कर लेना है थोड़ा सा गाड़ा हो चुका है अब इसमें हम स्वाद के अनुसार चीनी डाल देंगे अब इसमें हमें किश्मिश डाल दिये हैं थोड़े से काजू और थोड़े से बादा अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा गाड़ा होने तक पकने देंगे अब देख सकते हो गाड़ा हो चुका है अब इसमें हम आदा चम्मच इलाईची का पौड़ा डाल देंगे ताके सुआद भी अच्छे से आ जाए इसका हो गया हमारा सूजी का हलवा बनके त्यार बहुत ही सिंपल सा रेस्पी ए फ्रेंग्स जरूर ट्राइगे जेगा इसे I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू फ्रेंड्स फिर मिलते हैं अगले वीडियो में